अस्सलाम my dear students, हम कॉम्प्रीहेंशन कर रहे हैं poem Wind on the Hill. आज हम उसमें डाईग्राफ्स एंड ट्राईग्राफ्स करेंगे। Digraphs are two letters that team up to make one sounds. दो लेटर्स जब मिलकर एक साउंड बनाते हैं तो उनको हम डाईग्राफ्स कहते हैं। इसकी एग्जांपल्स आपको देती हूँ, जैसे फ़ोन और फोटो। आप देखें इसके स्पेलिंग है पी एच, तो पी एच मिलकर एफ की साउंड दे रहे हैं, फोन और फोटो। इसी तरह S H shark and shrimp, S H मिलके शीन की आवाज़ निकालते हैं। और T H breathe and cloth, थ की साउंड निकालते हैं। और सी एच चे की आवाज़ निकालते हैं, जैसे चेयर और चाक। अब ये क्या है? ये है चेयर। चेयर के स्पेलिंग है C H A I R chair. और ये क्या है? अंगूरों का गुच्छा। अंगूरों के गुच्छे को बंच कहते हैं, तो B U N C H bunch, चे की आवाज निकल रही है एंड पे। और ये क्या है? लंच। दोपहर के खाने को लंच कहते हैं, L U N C H lunch. तो आप देखें कि ये जो डाइग्राफ्स हैं ये वर्ड के शुरू में भी आ सकते हैं और वर्ड के एंड में भी। और इन तीन वर्ड्स में चेयर, बंच और लंच जो digraph है वो क्या है? C H. नेक्स्ट एग्जाम्पल है हमारे पास शिप, शेल्फ और श्रेड। आपको पता है कि शिप बहरी जहाज को कहते हैं। शेल्फ जो है वो खुली अलमारी जिसमें बुक्स और डेकोरेशन रखते हैं उसको शेल्फ कहते हैं। और श्रेड आप देख रहे हैं कि कागज़ जो है वो टुकड़े टुकड़े हो गया, तो इसको कहते हैं श्रेड करना। तो आप इसमें देखें कि शिप, शेल्फ और श्रेड में जो digraph है वो है एस एच। नेक्स्ट एग्जाम्पल है बाथ। नहाने को बाथ लेना कहते हैं, धागे को थ्रेड कहते हैं और अंगूठे को थंब कहते हैं। तो इसमें हमारे पास digraph है टी एच। बाथ थ की साउंड निकाल रहा है, थ्रेड और थंब। ये क्या है? वीट। गंदम को English में वीट कहते हैं। ये क्या है? वाइट, सफेद रंग का गुब्बारा वाइट। और ये क्या है? व्हील, पहिया। और इसमें digraph क्या है? W H, wheat, white and wheel.
ये क्या है? फोटो। ये क्या है? पैराग्राफ। जब एक बात जो है वो एक ग्रुप ऑफ सेंटेंसेस में लिखी जाती है तो उसको पैराग्राफ कहते हैं। तो पैराग्राफ में ग्राफ एंड जो है वो पीएच पे हो रहा है। और ये क्या है? एलिफेंट। तो आपने देखा कि यहाँ पे पहले वर्ड में पीएच स्टार्ट में है, दूसरे में एंड पे है और एलिफेंट में सेंटर में है। तो इसमें जो हमारे पास digraph है वो है पीएच। पीएच मिलकर एफ की साउंड निकाल रहा है। अब देखते हैं trigraph. A group of three letters generating one sound is called trigraph. जब तीन लेटर्स मिलकर एक साउंड बनाते हैं तो उनको हम trigraph कहते हैं। ठीक है, इसकी एग्जाम्पल है मैच और कैच। आप देखें कि टी सी एच और टी सी एच, मैच और कैच, ये दोनों तीन लफ्ज मिलकर एक आवाज बना रहे हैं, तो ये trigraph की एग्जाम्पल है। ये क्या है? मैच। जब दो टीमें क्रिकेट मैच खेलती हैं, किसी और हॉकी मैच भी खेल सकती हैं, तो इसको कहते हैं मैच, मुकाबला। इसके अलावा हम माचिस की तीली को भी मैच कहते हैं, जिससे हम आग जलाते हैं, तो match, M A T C H, match. ये क्या है? वॉच। हम सब पहनते हैं टाइम देखने के लिए, W A T C H, watch. और ये क्या है? फेच। जब हम कोई चीज़ फेंकते हैं उसको पकड़ के लाना कहते हैं फेच। तो ये कुत्ता जो है डिस्क पकड़ के लाएगा तो हम कहेंगे डॉग फेचा डिस्क। तो इसमें हमने देखा कि टी सी एच जो है वो एक trigraph है। नेक्स्ट एग्जाम्पल है, जब हमें कोई खौफनाक चीज़ नज़र आती है तो हमें डर लगता है, हमारे दांत बजने लगते हैं और हमारी आंखें फैल जाती हैं। इसको कहते हैं फियर, डर, खौफ। ये क्या है? बियर। रीछ को बियर कहते हैं और ये फ्रूट है, इसको पियर कहते हैं और Urdu में इसको नाशपाती कहते हैं। तो आप देखें कि फियर, बियर और पियर में ईयर जो है वो trigraph है, E A R, ear. Next example है फेयर। आप कभी मेले पे गए होंगे, मेले को फेयर कहते हैं। और फिर आपके घर में सीढ़ियाँ भी होंगी, सीढ़ियों को स्टेयर कहते हैं और बालों को हेयर कहते हैं। तो ये हमारे पास आ गया एयर। एयर जो है वो trigraph है। आपको इस तरह से स्पेलिंग याद करने में भी आसानी रहती है कि आपने खाली एयर के आगे एफ लगाया तो फेयर बन गया, एस टी लगाया तो स्टेयर बन गया और एच लगाया तो हेयर बन गया। ये क्या है? फाइट। अच्छे बच्चे आपस में लड़ते नहीं हैं। फाइट। ये क्या है? राइट। जब भी हम कोई काम करते हैं तो हमारे सामने दो रास्ते होते हैं, राइट या रॉन्ग। तो हमें चाहिए कि आप हमेशा राइट, हक का साथ दें, राइट। और ये क्या है? लाइट।
जो सफ़ेद लाइट होती है वो सात रंगों का मजमुआ होती है। तो आप देखें कि इसमें हमारे पास है G H T trigraph, fight, right and light. अब हमने तीन नए लफ्ज़ बनाने हैं digraph एस एच से। ये है फिश, शीप और शॉप। ये fish, F I S H fish, S H double E P sheep और S H O P shop. तो आप देखें कि हमने तीन नए लफ्ज़ सीखे digraph एस एच से। ये हमारे पास है टी सी एच trigraph और इसे हमने वर्ड बनाए स्टिच, टांका लगाने को स्टिच कहते हैं, कैच किसी चीज़ को पकड़ने को कैच कहते हैं, और ये है किचन जिसमें हम खाना बनाते हैं। तो ये आ गया स्टिच, ये आ गया कैच और ये आ गया किचन। तो आप देखें कि हमने टी सी एच trigraph के इस्तेमाल के नए तीन अल्फाज सीखे। प्यारे बच्चों, हम English और Urdu पढ़ना सीख रहे हैं। आज से अपने लिए लाजिम कर लें कि हमने कुरान मजीद को तर्जुमे से पढ़ना है, अल्लाह के बताए हुए इल्म के मुताबिक अपनी ज़िंदगियों को संवारना है, दुनिया में भी कामयाब होना है और आखिरत में भी। उम्मीद है आपको सबक पसंद आया होगा। इस वीडियो को like करें, share करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।